धनतेरस की रात झाड़ू के नीचे दबा दें ये चीज़, साल भर बरसेगा पैसा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि धनतेरस की रात आप किस तरह से झाड़ू की मदद से माता रानी को प्रसन्न कर सकते हैं। चलिए पहले बात करते हैं धनतेरस की रात को सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से आपको क्या वो एक चीज़ रखनी है जिससे माँ लक्ष्मी दौड़ी चली आएंगी। दोस्तों, झाड़ू हर किसी के घर में होती है, लेकिन क्या आपको पता है झाड़ू को सीधे तौर से माँ लक्ष्मी जी से जोड़कर देखा जाता है। झाड़ू को लेकर बहुत से शुभ अशुभ शगुन भी होते हैं और झाड़ू कैसे रखें, कब खरीदें, कब फेंकें, झाड़ू के नीचे ऐसा क्या दबा के रख दें धनतेरस की रात सोने से पहले कि जीवन की सारी खुशियां इकट्ठी हो जाए। आइए जानते हैं इसके बारे में। झाड़ू जो है वो माँ लक्ष्मी जी का प्रतीक है और दरिद्रता रूपी गरीबी रूपी परेशानी को घर से बाहर निकाल देती है, जीवन से भगा देती है। झाड़ू से जुड़े हुए बहुत सारे प्रयोग हैं। आज हम आपको एक खास बात बताएंगे जो जीवन की तमाम परेशानियों से आपको मुक्ति दिला सकती है। वैसे झाड़ू माँ लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है और आर्थिक संपन्नता के लिए कई तरह के हम प्रयोग करते हैं, लेकिन कभी-कभी छोटी-छोटी चीज़ें भी बहुत मायने रखती है। तो आज हम खास बात करेंगे कि झाड़ू को लेकर कि अगर छोटी-छोटी चीज़ों को अगर ध्यान में रखें तो घर के कलह क्लेश सब खत्म हो जाएंगे, घर में माँ लक्ष्मी का वास भी होगा। अगर हम ज्योतिष की माने तो झाड़ू का महत्व सबसे ज़्यादा ये होता है कि ये बीमारियों को दूर करने वाली है। दोस्तों, शीतला माता भी अपने हाथ में झाड़ू लिए रहती हैं, इसलिए झाड़ू का प्रयोग करने करते समय कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। आप झाड़ू को सूर्य अस्त के समय बिल्कुल भी ना लगाएं, खासकर धनतेरस के दिन तो बिल्कुल भी ना लगाएं। वैसे तो आपको झाड़ू को कभी भी सूर्यास्त के बाद नहीं लगाना चाहिए, लेकिन खासकर धनतेरस के दिन और दीपावली के दिन तो ये गलती बिल्कुल भी ना करें। मान्यता है कि ऐसा करने से लक्ष्मी रूठ जाती हैं। और दूसरी तरफ सूर्य अस्त होने के बाद दोस्तों झाड़ू तो क्या पोछा भी नहीं लगाना चाहिए। बहुत ज़रूरी हो तब आप झाड़ू लगाएं, पर कूड़ा इसमें बाहर न फेंकें। तो तमाम इन छोटे-छोटे चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। फिर दोस्तों, रात सोने से पहले एक छोटी सी चीज़ जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो झाड़ू के नीचे दबा करके रख दें। और इस धनतेरस अगर आप ऐसा ना कर पाए तो आप यानी कि दीपावली की रात भी कर सकते हैं। ये उपाय आप धनतेरस की रात जरूर करें, देखिए कैसे लाभ होता है जीवन में। आप माने या ना माने, लेकिन हमेशा इस बात का ध्यान रखिए कि झाड़ू जब आप लगाएंगे तो कचरा इधर-उधर नहीं फेंकना चाहिए। एक जगह कचरा इकट्ठा करें और उसे घर से बाहर फेंक दें।
लेकिन उसे जब दिन निकल आए अगले दिन फेंकें, रात में कचरा ना फेंकें। और दोस्तों, वैसे तो मैंने जैसा कि आपको बताया कि झाड़ू आपको शाम के समय लगानी ही नहीं चाहिए, लेकिन अगर मान लीजिए बहुत ज़रूरी हो गया तो रात में अगर आपको झाड़ू लगाना पड़ रहा है तो उसके लिए आप क्या करें, कोई कपड़ा ले लें, खराब कपड़ा लें और उसके सहारे कचरा आप समेट लें और घर के किसी कोने की तरफ, किसी भी दीवार की तरफ आप दीवार के किनारे आप कचड़े को रख दें। इस कचड़े को रात के समय ही बाहर फेंकने की गलती ना करें और सुबह होने के बाद आप इस कचरे को घर से बाहर फेंक दें, वरना दोस्तों घर में जो आपका धन आता है उसका आगमन दोस्तों रुक जाएगा, उस पर प्रभाव पड़ता है, आर्थिक परेशानी से आपको गुजरना पड़ेगा। इसके लिए झाड़ू को जहाँ तहाँ ऐसे ही नहीं रखना चाहिए, इसकी कोई निर्धारित जगह बनाइए और ध्यान रखें कि ऐसे अगर आप रखते हैं तो किसी आने जाने वाले की नज़र इस झाड़ू पर पड़ेगी और तो ये बिल्कुल अच्छा नहीं है। बाहरी लोगों से बचा के रखें। सपने में झाड़ू देखना शुभ नहीं माना जाता। कहा जाता है कि आप सपने में झाड़ू देख लें तो इस तरह से सपने में या तो तुलसी माता को सुना दें या फिर आप गाय को सुना देना चाहिए ताकि इसका कुप्रभाव टल जाए। लेकिन आपको एक बात बता दें कि दोस्तों धनतेरस और दीपावली की रात पर अगर आपको सपने में झाड़ू दिखाई दे जाए तो आप घबराइए मत, क्योंकि ये बहुत ही शुभ और संकेत है, बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। दोस्तों माना जाता है कि अगर आपको धनतेरस या दीपावली की रात में सपने में झाड़ू दिख जाए तो इसका मतलब है कि जल्द ही आप पर माँ लक्ष्मी जी की कृपा बरसने वाली है। तो ऐसे में दोस्तों खुश हो जाइए, क्योंकि अब आप पर माँ लक्ष्मी जी की कृपा होने वाली है। चलिए अब आपको बता दें कि झाड़ू पुराना घर से बाहर निकालने का सही समय क्या है। दोस्तों दीपावली और धनतेरस से अच्छा समय तो कोई भी नहीं हो सकता। धनतेरस के दिन आप ये काम जरूर कर लीजिए। अगर आप नया झाड़ू लेकर आए हैं धनतेरस के दिन तो छः महीने हुए, आपको लगता है कि अभी मैं बदलना नहीं चाहता घर की झाड़ू, तो आप ये गलती ना करें, क्योंकि धनतेरस या दीपावली का मौका ऐसा है कि आपको अपनी पुरानी झाड़ू छोड़ करके नई झाड़ू का इस्तेमाल करना चाहिए। वैसे तो झाड़ू मामूली सी चीज़ है, धनतेरस के दिन आपको झाड़ू जरूर खरीदनी चाहिए, बहुत ही शुभ रहता है और आपको अपनी पुरानी झाड़ू उस दिन बाहर फेंक देनी चाहिए। लेकिन अगर आपने धनतेरस के दिन ये काम नहीं किया, आप चूक गए हैं तो कोई बात नहीं है, दीपावली की रात आप ये ज़रूर कर लें। हालांकि धनतेरस के दिन करना और भी श्रेष्ठ है, दीपावली के दिन करेंगे तो और भी श्रेष्ठ है, क्योंकि दोनों ही दिन मां लक्ष्मी के श्रेष्ठ माने जाते हैं। आप अपने घर से पुरानी झाड़ू को बाहर फेंक दें धनतेरस के दिन, नई झाड़ू का इस्तेमाल करें। धनतेरस के दिन नई झाड़ू आप खरीद कर लेकर आएँ और दीपावली के दिन इसकी पूजा जरूर करें, काफ़ी शुभ रहता है।
अपनी झाड़ू को आप बदलने का ये समय काफ़ी श्रेष्ठ रहेगा, काफ़ी लाभ होता है। आपको जीवन में आपके लाइफ में कैसे खुशियाँ देखिए फिर भरती है। दोस्तों, खुले आसमान के नीचे झाड़ू कभी ना रखनी चाहिए। बहुत से लोग छत में झाड़ू रखते हैं तो वो भी सही माना जाता है, इससे जीवन की परेशानी बढ़ती है। ये बिल्कुल ना करें ऐसा, आप छत पर ना रखें, क्योंकि जब आप खुले आसमान के नीचे झाड़ू रखते हैं तो जीवन में कष्ट बढ़ता है, इसलिए ऐसा ना करें। और झाड़ू रखने की जो सही दिशा है वो उत्तर पश्चिम की दिशा है, तो आप घर में उत्तर पश्चिम की दिशा में झाड़ू रखने की व्यवस्था करें। चलिए अब बात करते हैं कि धनतेरस के दिन रात को सोने से पहले आपको झाड़ू के नीचे वो कौन सी चीज़ छुपा करके दबा करके रख देनी है, जिससे कि आप माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न कर सकते हैं। और अगर आप इस धनतेरस चूक गए, ये मौका आप गवा चुके हैं, तो कोई बात नहीं, दीपावली की रात भी आप ये उपाय ज़रूर कर सकते हैं। और वो चीज़ है दोस्तों एक चांदी का सिक्का। दोस्तों आपको झाड़ू के नीचे रखनी है रात को सोने से पहले एक चांदी का सिक्का। जी हाँ दोस्तों, और अगर आप चाहिए चांदी का सिक्का नहीं है आपके घर में तो आप एक रुपये का सिक्का भी रख सकते हैं। और आप फिर देखें कैसे चमत्कार होता है, क्योंकि झाड़ू में निगेटिव एनर्जी रहती है और यह सिक्का इस निगेटिव एनर्जी को सोख लेगा। बाद में अगले दिन आप इसे साफ करें, गंगा जल का छिड़काव करके इसे स्वच्छ कर लें और धोकर इसे दोस्तों उसके बाद आप माँ लक्ष्मी के पास, आप चरणों के पास रख दें। इससे घर की सारी निगेटिविटी माँ लक्ष्मी दूर करेंगी। और जब आप अपना ये एक रुपये का सिक्का या चांदी का सिक्का अगर आप इसे इस्तेमाल करते हैं, धन के स्थान पर रखते हैं, तो चूंकि ये स्वच्छ हो गया, माता रानी की कृपा इसमें, आशीर्वाद इसमें मिल गया है, तो उसके बाद आप इसे धन रखने के स्थान पर रख दें तो आप देखेंगे कि अगली दिवाली तक, अगले धनतेरस तक इसे वहीं रहने दें। और आप चाहें तो अगले धनतेरस या दिवाली तक आप इसे प्रयोग कर दोबारा कर सकते हैं, यानी कि जब दोबारा धनतेरस दीपावली आए तो ये प्रयोग दोबारा इस सिक्के से कर सकते हैं। ये काम आपको दीपावली और धनतेरस की रात को ही करना है। किसी भी गरीब, यानी कि ए, किसी भी गरीब को आप चाहें तो दान दक्षिणा भी कर सकते हैं इस दिन। लेकिन जो हमने आपको ये सिक्के का उपाय बताया, ये बहुत ही शुभ और बहुत ही लाभकारी रहेगा। अगर आप इस चांदी के सिक्के के या फिर एक रुपये के सिक्के का झाड़ू के नीचे चुपके से दबा के रख देते हैं रात सोने से पहले, तो आपको अगले दीपावली और धनतेरस तक जरूर धन से मालामाल हो जाएंगे। माँ लक्ष्मी कृपा बरसेगी, माँ लक्ष्मी आपके घर में नित्य निवास करेंगी। अगर आपके घर में किसी प्रकार की नेगेटिविटी है तो आप चाहें तो धनतेरस की रात आप पाँच छः साबुत लाल मिर्च भी दबा के रख दें तो घर से नेगेटिविटी दूर हो जाएगी। धन में वृद्धि के लिए, धन में बरकत के लिए आप एक मोर का पंख भी रख सकते हैं। या फिर आप रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप कुछ रखें या ना रखें, लौंग और इलायची रख दें तो आपको ज़रूर लाभ होगा। माँ लक्ष्मी की सबसे प्रिय वस्तु धनिया, धनियों को भी ज़रूर आप धनतेरस की रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दें तो इससे भी आपको विशेष लाभ होगा। कार्यों में प्रसिद्धि प्राप्त होगी, हर कार्यों में लाभ होगा। या फिर या फिर कमल गट्टे के बीज आप जो आते हैं उसको भी आप झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दें तो लाभ होगा। और आप चाहते हैं कि धन में बरकत हो, माँ लक्ष्मी कृपा बरसे, माँ लक्ष्मी दौड़ी दौड़ी चले आएँ आपके घर में, तो निश्चित तौर पे आपको झाड़ू के नीचे कुछ रखें या ना रखें, आप कौड़ी जरूर रख दें। कौड़ी रखने से माँ लक्ष्मी जी शीघ्र से शीघ्र धन की वर्षा करती हैं और आपके घर में नित्य निवास करने लगेंगी। तो धनतेरस की रात आपको ये उपाय जरूर करना है। दीपावली की रात भी आपको ये उपाय कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक तो करिएगा। अगर आप सच्चे भक्त हैं माता रानी या लक्ष्मी माता के सच्चे भक्त हैं, माता रानी से प्यार करते हैं, तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। जय माँ लक्ष्मी।